चलिए दोस्तों, आज हम बात करते हैं day one of the construction site, ठीक है। तो आज हम यहाँ पे ये डिस्कस करेंगे जब आप साइट पे विजिट करते हो, ठीक है, तो this is the day one. और जब पहले दिन आप साइट पे जा रहे हो तो आपको पता नहीं क्या होता है साइट के अंदर, क्या होता है कंस्ट्रक्शन साइट पे। तो आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि एक्चुअल में एक safety सुपरवाइज़र या ऑफिसर की जो जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो क्या होती है, ठीक है। तो इस इमेज में चल के पहले हम देखते हैं क्या-क्या आप हजार्ड को आइडेंटिफाई कर सकते हो, क्या सही है क्या गलत है, सारी चीज़ें इस इमेज में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात आती है कि इस इमेज में आपको ये देखना है एज अ safety officer, मान के चलो आप एक safety ऑफिसर हो और आपकी पहले दिन ड्यूटी लगी है कहाँ पे, कंस्ट्रक्शन साइट पे, और आपने क्या किया, अपने साइट पे विजिट किए, आपको कुछ भी नहीं पता, आपने safety डिप्लोमा किया, safety डिप्लोमा करने के बाद आपकी जॉब लग गई, आप साइट पे जाते हो और आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि कंपनी के अंदर एक्चुअली क्या हजार्ड है, ठीक है, आपको ये चीज़ नहीं पता। तो आप क्या करोगे, साइट पे विजिट करोगे। तो जैसे ही आप साइट पे विजिट कर रहे हो तो सबसे पहले आपको क्या देखना है दोस्तों, यहाँ पे देखना है कि एक्चुअल में कौन सी साइट है। सबसे पहले आपको पता करना चाहिए कि दोस्तों आप किस साइट पे आपकी ड्यूटी लगी, ठीक है। तो सबसे पहले मैं अगर बात करूँ एज आ प्रोफेशनल, ठीक है, आपको क्या-क्या ज़रूरी है कि आप किस साइट में हो, क्या कर रहे हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखते जाता हूँ। सबसे पहला जो पॉइंट नंबर आता है कि आपका लोकेशन क्या है, किस लोकेशन पे आपकी ड्यूटी लगी हुई है, ठीक है। तो लोकेशन मैंने लिखा, तो लोकेशन को आइडेंटिफाई करिए। अब उस लोकेशन पे आपकी ड्यूटी डिप्लॉय हो गई, तो आपको करना क्या है, हजार्ड देखना, खतरा क्या है। तो सबसे पहले बात आती है दोस्तों, एकदम आंखों के सामने दिखाई दे रहा है कि एक वर्कर बैठा हुआ है यहाँ पे, अनसेफ कंडीशन। अब इसके बिहाफ में आप क्या करोगे, अब ये तो अनसेफ कंडीशन है ही, तो अब इसके बिहाफ में क्या करोगे, आप एक्शन लोगे, रिपोर्ट बनाओगे, ठीक है, ये वर्कर है, इसका सारी इंफॉर्मेशन लोगे, ये सारा काम करोगे। दूसरा, आप देख सकते हो LPG cylinder, LP sorry oxygen cylinder यहाँ पे है, ठीक है। इस सिलेंडर के अंदर प्रोटेक्शन कैप नहीं लगा हुआ है, ठीक है। एक ऑब्जर्वेशन आपको ये मिल गया। देखो मैं डेली बेसिस पे बता रहा हूँ, आप ऑब्जर्वेशन रजिस्टर लेके जाते हो तो ये सारे पॉइंट लिख लो, ठीक है। safety कैप नहीं है, लिख लिए। फाउंड क्या, oxygen cylinder without protection cap, आपने एक ऑब्जर्वेशन लिख लिया, ठीक है। इसके बाद अगला पॉइंट देखो, ऑक्सीजन सिलेंडर में ये मिल गया कि आपका ऑक्सीजन सिलेंडर प्रॉपरली वर्टिकल होना चाहिए, टाई अप होना चाहिए, या फिर देखो इसने क्या किया, एक पोल पे बांध दिया है। देखा जाए safety पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ गलत है, ठीक है। इसके लिए हमारे पास प्रॉपर ट्रॉली होना चाहिए, ट्रॉली नहीं है, ठीक है, तो ट्रॉली भी होना चाहिए प्रॉपर, चैन से बंधा होना चाहिए। एक ऑब्जर्वेशन ये मिल गया, ठीक है। अगली बात करते हैं, कि जिस एरिया में काम चल रहा है उस एरिया में पहले तो आप आँख बंद करके लिख दो देयर इज पुअर हाउस कीपिंग दोस्तों, ठीक है। आपने लिख दिया क्या, पुअर हाउस कीपिंग, यहाँ पे पुअर हाउस कीपिंग है, साफ सफाई नहीं यहाँ पे, ठीक है। और साफ सफाई का मतलब ये होता है कि अनवांटेड जितने भी स्क्रैप पड़े हुए हैं, ठीक है, ये स्क्रैप पड़ा हुआ है, चेकर प्लेट पड़ी हुई है, ये पाइप पड़ा हुआ है, ये अनवांटेड कचड़े पड़े हुए हैं, ये सब प्रॉपरली यहाँ से रिमूव होना चाहिए, ठीक है। अगली बात करते हैं, अब यहाँ पे आपको देखना है कि काम किस चीज का हो रहा है। काम हो रहा है दोस्तों कटिंग का। अब कटिंग यहाँ पे हो रही होगी, ठीक है, मान के चलो यहाँ पे हो रही है। अब यहाँ पे एक चीज और दिख रहा है, ये रेड कलर का ये वायर केबल गई हुई है, लूज कनेक्शन गया हुआ है दोस्तों, तो आप यहाँ पे बोल सकते हो there is found loose connection. अब यहाँ पे फायर होने का हजार्ड है, आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि शॉर्ट सर्किट होने की वजह से आग लग सकती है। तीसरी बात, यहाँ पे आपको होस पाइप भी देखना, होस पाइप की कंडीशन कैसा है, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, आपको चेक करना होगा कंडीशन कैसी है किसकी, होस पाइप की। तो आपने देख लिया होस पाइप की कंडीशन गुड है और बैड है, सारा कुछ आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो काम हो रहा है उसके अगेंस्ट आपको चेक करना है वर्क परमिट। मैंने शॉर्ट में लिख दिया W P work permit. Work permit है तभी तो काम अलाउ करोगे। अब देखो दोस्तों, यहाँ पे इमेज में एक और हिडन हजार्ड दिखाई दे रहा है मुझे, ठीक है, आप भी देख सकते हो। वो हिडन हजार्ड क्या है, चलिए बताता हूँ मैं। सबसे पहले तो आप ये देखो कि हजार्ड क्या है वहाँ पे, कि कटिंग का काम हो रहा है, मतलब हॉट स्प्लिटर निकल रहा है, कटिंग कर रहा है। अब देखो पीछे साइड में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये देखो यहाँ पे पेंट की बाल्टी रखी हुई है, मतलब आप ये समझ जाओ यहाँ पे सबसे ज्यादा मेजर फायर का हजार्ड है दोस्तों। ऐसा इंडस्ट्री के अंदर गलती ऐसे ही होती है, और यहाँ पे फायर का हजार्ड हो सकता है बहुत ही मेजर, ठीक है। एक पॉइंट आपने लिख लिया, फायर का हजार्ड भी यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट मैंने बताया है कि कैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो हजार्ड को as a safety supervisor, as a safety office officer. तो safety सुपरवाइजर हो तो आप ये पॉइंट तो लिख ही लो, आंख बंद करके लिख लो, ठीक है। आपका लोकेशन क्या है, आपके लोकेशन पे आपने डिप्लॉय कर दिया, ठीक है। आपने देख लिया कि वर्कर विदाउट पीपीईज बैठा हुआ है, ठीक है, वर्कर ने पीपीईज ही नहीं पहना हुआ, वर्कर का नाम आपने लिखा, कौन सा कॉन्ट्रैक्टर है, बाहर कर दिए, गेट, गेट पास लेके उसको बाहर कर दो, आउट, बाहर निकलो यहाँ से। फिर उसके बाद आपने क्या देखा कि इस सिलेंडर के अगेंस्ट आपने safety देख लिया क्या क्या है, ठीक है। हो सकता है यहाँ पे रेगुलेटर काम ना कर रहा हो तो वो भी आप चेक कर लेना, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और भी दिख रहा है कि है ना, प्रॉपरली पेंट होना चाहिए, एकदम उबड़ खाबड़ हो गया इसमें, टैगिंग सिस्टम सब कुछ रहता है, ठीक है, भरा है खाली है, ये सब पता करना होगा। और जब ऑक्सीजन सिलेंडर है तो दोस्तों एलपीजी सिलेंडर भी होगा, तो एलपीजी सिलेंडर यहाँ पे दिख नहीं रहा है लेकिन होगा, तो उसके अगेंस्ट भी आपको चेक करना है प्रिकॉशन, ठीक है, हजार्ड क्या है। और पुअर हाउस कीपिंग, तो पहला हजार्ड तो यही है कि अब यहाँ पे पुअर हाउस कीपिंग का मतलब क्या है कि कोई भी मूव करेगा तो यहाँ पे गिरने का चांसेस ज़्यादा है। स्क्रैप मटेरियल स्क्रैप यार्ड में डालो, जितना भी डस्टबिन है उसको डस्टबिन में लेके डालो। तो ये एक इंसान मतलब जो फाइव एस काइजन कैसे मेंटेन करते हैं इंडस्ट्री में, ऐसे ही करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये छोटा सा एक ट्रेलर था और हम सारा सीरीज स्टार्ट करेंगे day one, day two, day three, सारे इमेज को मैं रखूंगा और वहां पे हम डिस्कस करेंगे, जिससे आपका नॉलेज बूस्ट होगा, ठीक है। तो knowledge is the power of success. चलिए दोस्तों फिर इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। कोई भी क्वेरी हो आप मुझे कमेंट करिए, तो आपके कमेंट को पहले मैं फर्स्ट प्रेफरेंस देता हूँ, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बने रहने के लिए और हमारे वीडियो को बार-बार देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।